महिलाओं पर बढ़ते आपराधिक मामले हमारे समाज पर प्रश्न चिन्ह खड़ा करते हैं। बच्चियों के साथ छेड़छाड़, महिलाओं के साथ घरेलू मारपीट, उन्हें शारीरिक मानसिक रूप से प्रताड़ित करना, यह सब घटनाएँ अब आम होती जा रही है। घर, स्कूल और कॉलेज के आसपास के माहौल में ऐसी स्थिति के चलते बच्चियाँ असुरक्षा के भाव से ग्रस्त रहती हैं। अगर तह तक जाया जाए तो इसमें सबसे बड़ा कारण है अपराधियों का स्त्री को वस्तु मानने की मानसिकता। शराब की अवैध दुकानों के कारण मारपीट और छेड़खानी जैसी घटनाएँ उस इलाके में विशेष उस इलाका विशेष में ज़्यादा दिखती हैं। बस इस इस स्थिति में महिला किस तरह कानून की सहायता लेकर अपने सम्मान की रक्षा कर सकती है, इसकी जानकारी हर महिला को होनी आवश्यक है, तभी वह अपने खिलाफ होते इन अपराधों को रोक पाएगी। यदि किसी महिला के साथ कोई आपराधिक गतिविधि होती है, उसमें छेड़छाड़, साइबर क्राइम, मारपीट, घरेलू हिंसा आदि शामिल है, तो उस स्थिति में महिला द्वारा ऑनलाइन या प्रत्यक्ष रूप से पुलिस स्टेशन जाकर प्राथमिकी यानी एफआईआर दर्ज कराई जा सकती है। किसी महिला के साथ कोई अपराध होता है तो उसे पुलिस हेल्पलाइन नंबर 112 या महिला हेल्पलाइन नंबर एक हज़ार इक्यानवे पर फ़ोन कर पुलिस सहायता लेनी चाहिए। अगर कोई किसी महिला का पीछा कर रहा है तो anti stalking helpline number one zero nine six एक शून्य नौ छः पर कॉल कर पुलिस की सहायता लेनी चाहिए। इसके अलावा पुलिस स्टेशन में प्रत्यक्ष रूप से एफआईआर दर्ज करवाने के लिए आप जिस जगह आपके साथ अपराध हुआ उस क्षेत्र के थाने में जाकर अपने साथ हुए अपराध की पूरी जानकारी लिखित रूप में जमा करें और एफआईआर की एक कॉपी अपने पास रख लें, ताकि आपके पास भी की गई शिकायत का सबूत रहे। यदि आपको थाने में यह कर कर टाला जा रहा है कि यह मामला इस क्षेत्र का नहीं है तो आप तुरंत पुलिस के किसी बड़े अधिकारी से मिलकर मामले की पूरी जानकारी लिखकर उन्हें दें। अमूमन इस तरह के मामले में बड़े अधिकारी अधिक संवेदनशील होते हैं। लिखित रूप से दी गई जानकारी को एफआईआर के रूप में लिया जाता है। इस शिकायत की एक कॉपी अपने पास रख लें। आजकल महिला सुरक्षा से जुड़े सभी मामलों के लिए दिल्ली जैसे बड़े शहरों में ऑनलाइन एफआईआर भी दर्ज की जा सकती है, जिसके लिए दिल्ली पुलिस की आधिकारिक वेबसाइट Delhi police dot N I C dot in पर ऑनलाइन शिकायत की जा सकती है। ऑनलाइन शिकायत का आपके पास इस बात का सबूत होता है कि आपका शिकायत दर्ज किया है।
ऑनलाइन शिकायत का आपके पास इस बात का सबूत होता है कि आपने शिकायत दर्ज की है। साथ ही पुलिस पर भी दबाव बनता है कि उसे अपराधी के खिलाफ जल्दी कार्रवाई करनी पड़ती है। आजकल सोशल मीडिया की पहुंच तेज़ी से बढ़ रही है। ऐसे में यदि किसी महिला के साथ अपराध हो रहा है तो उसे फ़ोन के कैमरे से रिकॉर्ड कर वह पुलिस की वेबसाइट पर डाल सकती है। कभी कभी महिलाएं अपनी पहचान खुलने के डर से और कुछ स्थिति में नाबालिग होने के कारण शिकायत नहीं दर्ज कराती। ऐसी स्थिति में पुलिस भी महिला की निजता का सम्मान रखते हुए आश्वासन देती है कि उसकी पहचान गुप्त रखी जाएगी। पुलिस ने हर शहर में कई जगहों पर महिला सेल बनाए हैं जो महिला संबंधी शिकायतों को देखते हैं। इसका संचालन भी महिलाओं द्वारा किया जाता है। इस तरह आप अपने या अपने आसपास के किसी भी महिला पर हुए अपराध की शिकायत कर सकती हैं और अपराधियों को कड़ी से कड़ी सज़ा सुनिश्चित कर सकती हैं, सुनिश्चित करवा सकती हैं। कानून विशेषज्ञ सीमा सिंह का कहना है कि महिलाओं के खिलाफ बढ़ते आपराधिक मामले केवल पुलिस की नहीं बल्कि यह समाज, परिवार और पूरी व्यवस्था की विफलता है। आज़ादी के बाद महिलाओं ने आर्थिक रूप से तरक्की की, पर उनके खिलाफ अपराधों की जघन्यता भी बढ़ी है। इसका कारण है महिलाओं के वस्तु के रूप में देखना, साथ ही समाज का नैतिक रूप से पतन भी इसका कारण है।